Welcome back दोस्तों, क्या हाल है आप सबका? मैं उम्मीद करता हूं कि यार आप सब खैरियत से होंगे। तो गाइस सालार को लेकर कल एक बहुत बड़ी अपडेट आई थी, आप में से बहुत से लोगों ने देख भी ली होगी, सुन ली होगी, सबको पता चल गया होगा। बट भाई साहब वो अपडेट इतनी बड़ी थी कि मैं पहले कंफर्म करना चाह रहा था कि भाई क्या सचमुच भी ऐसा है यानी, क्योंकि आज से पहले ऐसा नहीं देखा गया। अब सबसे पहले वो बड़ी अपडेट कौन सी है मैं आपको वो बताऊंगा। दूसरी बड़ी न्यूज है भाई साहब जो सालार के सिनेमेटोग्राफर है उनकी तरफ से, उन्होंने सालार के बारे में कुछ बड़ी डिटेल्स बताई कि ये जो लोग बोल रहे हैं कि KGF के सेट पर शूटिंग हुई है तो क्या ऐसा है नहीं है, क्या सीन है। तो गाइज मजा आने वाला है आपको। आप लोग बोलेंगे कि भाई जितना हम सालार के बारे में सोच रहे हैं ये उससे कई गुना ज्यादा यूनिक निकल रही है। तो अभी क्या सारा सीन है मैं आपको कंप्लीट बताता हूं, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लें ताकि ऐसी अपडेटेड वीडियोस आपको मिलती रहे। तो सबसे पहले अपडेट जो कल बड़ी आई थी वो क्या थी, तो आ, अपडेट आप लोगों को मिल गई होगी, बट मैं आपको बताता चलूं कि अभी अपकमिंग सालार के बड़े बड़े इंटरव्यूज होने जा रहे हैं डिफरेंट लैंग्वेजेस में, ये मैंने आपको बताया था। बट जो पहला इंटरव्यू होने वाला है वो भाई साहब प्रशांत नील, डार्लिंग प्रभास एंड पृथ्वीराज सुकुमारन से होगा और इसे कंडक्ट करेंगे भाई साहब कौन, एस एस राजामौली। भाई क्या करते हो, मतलब कि एक बहुत बड़ी प्रमोशन है, छोटी मोटी प्रमोशन नहीं है। न्यूज ये है कि सिक्सटीन्थ ऑफ दिसंबर, आज फोर्टीन्थ है, कल पंद्रह है और परसों परसों सिक्सटीन्थ ऑफ दिसंबर को ये इंटरव्यू कंडक्ट किया जाएगा। अभी रिपोर्ट नहीं आई कहां किया जाएगा, कैसे किया जाएगा, नो, लेकिन न्यूज ये है कि प्रशांत नील होंगे, डार्लिंग प्रभास होंगे और साथ पृथ्वीराज सुकुमारन होंगे। इन तीनों से भाई साहब एस एस राजामौली क्वेश्चनिंग करेंगे। अब क्वेश्चनिंग पब्लिक ही होंगे, मतलब फिल्म के अंदर डिफरेंट हाईलाइट से तो नहीं होंगे, ओवरऑल ही क्वेश्चन होंगे। बट एस एस राजामौली का इनसे भाई साहब क्वेश्चन करना कोई छोटी मोटी प्रमोशन नहीं है, एक बाप लेवल क्रेजी प्रमोशन है। <coughs> और स्पेशली सॉरी इस इंटरव्यू के लिए मैं बहुत वेट कर रहा हूं। देखना इंपॉर्टेंट होगा कि एस एस राजामौली, देखो मुझे पता है एस एस राजामौली प्रभास या पृथ्वीराज सुकुमारन उनसे क्या सवाल करेंगे, लेकिन देखना इंपॉर्टेंट होगा कि वो भाई साहब किससे, प्रशांत नील से क्या इंटरव्यू लेंगे, क्या मतलब कि क्वेश्चनिंग होगी, क्योंकि आप देख सकते हैं कि एस एस राजामौली भी इस टाइम बाप लेवल डायरेक्टर है मास मसाला जॉनरा में, और भाई प्रशांत नील भी बाप लेवल है। तो जब दोनों बड़े डायरेक्टर आपस में कन्वर्सेशन करेंगे, ओए होए मतलब मजा आने वाला है। सो ये एक अपडेट नंबर वन है। अभी इसकी और ऑफिशियल कंफर्मेशन आना बाकी है कि ये इंटरव्यू कब होगा, किस टाइम होगा, कहां होगा, उसकी जैसी रिपोर्ट आएगी तो मैं आपको बताऊंगा। अभी तक जस्ट ये न्यूज आई है कि अब परसों सोलह दिसंबर को ये इंटरव्यू कंडक्ट किया जाएगा। नेक्स्ट न्यूज है भाई साहब, जो सालार के सिनेमेटोग्राफर हैं भुवन गौड़ा भाई उनकी तरफ से कुछ शॉकिंग स्टेटमेंट्स आई हैं। तो वो शॉकिंग स्टेटमेंट्स क्या आई हैं जरा मैं आपको बताता हूं। भाई साहब सिनेमेटोग्राफर भुवन गौड़ा कहते हैं कि we are constructed another Ramoji Film City 2। जी हाँ भाई, कहते हैं कि हमने salaar के लिए एक और रामोजी फिल्म सिटी 2 बनाई है। कहते हैं within the exciting Ramoji city for Salaar in Roma set span over 100 acres. ये जो हमने भाई साहब रामोजी फिल्म सिटी 2 बनाई है, इसने 100 एकर्स की जगह घेरी है। 100 एकर्स। लिखते हैं additionally we have created a half kilometre, half kilometre कोई छोट-, छोटी जगह नहीं होती मेरा भाई। We have created a half kilometre wall and massive sets covering 100 acres. भाई साहब इतना नहीं, कहते हैं in my opinion Salaar scale is 5 times that of KGF, मतलब कि 5 गुना बड़ा स्केल है salaar का। Technically we are on a different level. This is one of the largest sets created in Indian films. तो आप लोग समझ गए होंगे। अब आप लोग, मुझे पता है जब फिल्म देखेंगे तभी समझेंगे, बट आप अगर मुझ पे ट्रस्ट करें ना तो मैं आपको एक चीज बताता हूं। ये जो अभी इन्होंने बोला ना कि 100 एकर्स और, अ, हाफ किलोमीटर की वॉल, तो इसकी मैंने एक लीक हुई हुई पिक्चर देखी थी जो मेरे पास आई थी, आप में से बहुत लिमिटेड लोगों के पास होगी। उसके अंदर salaar का स्केल पता चलता है कि ये फिल्म भाई मतलब छोड़ो, मैं भी अब उसके बारे में बताया तो <laughs> KGF वाले salaar वाले मुझे नहीं छोड़ने वाले। सो, बहुत बहुत लेवल था भाई साहब। जब आप फिल्म के अंदर देखोगे आप कहोगे कि इन्होंने क्या बनाया है। इसके बाद बोलते हैं I am happy that people are comparing Salaar to my films rather than bringing in others work. अच्छी बात है। Being a gangster story demand demands specific visuals aligning with its genre. As a cinematographer, I have my signature style and that is the reason Prashanth Neel has repeatedly collaborated with me. अच्छी बात है। However, I don't think judging Salaar, the fire lit visuals in Salaar, which seemingly resemble KGF, stem from cinematic demands, especially capturing rawness during night shoots. Dominance of dark tone in grey and black with necessary to delight and align lighting and visual to ensure the film core element. The hero and narrative take center stage. यानी कि भाई साहब इसमें भुवन गौड़ा की जो ओवरऑल समझने वाली बातें हैं, ये बातें आपकी काम की नहीं है। वैसे समझ ले तो अगर मैं आपको बता दूं तो वो कहते हैं कि प्रशांत नील मुझसे बड़े खुश थे, उन्होंने मुझे दोबारा अपनी फिल्म में कोलैबोरेट करने दिया। भाई साहब जो नाइट शूट्स थी, जो रफ, रॉ फुटेजेस होती हैं, जो कि एक अपनी मर्जी से आप एडिटिंग कर सकते हो। भाई वो फुटेजेस और स्पेशली जो सेट्स थे वो सारे ही, और जो सेट्स के ऊपर लोग थे यानी कि प्रभास वगैरह सभी बहुत खुश थे। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ें गाइज ये हैं कि भाई ऑलमोस्ट 500 एकड़ का न्यू सेट बनाया गया है KGF के साथ, इसकी कोई लोकेशंस यूज नहीं की गई हैं। उसके बाद भाई साहब हाफ किलोमीटर की वॉल जिसके अंदर डिफरेंट भाई साहब इन लोगों ने सेट्स लगाए थे। उसके बाद आप लोग देख सकते हैं कि ये लोग बोलते हैं कि KGF इससे फाइव टाइम बिलो थे, यानी कि salaar का स्केल पांच गुना ज्यादा है भाई साहब, किससे? ऑफ कोर्स KGF से। तो कहीं ना कहीं भाई साहब ये फिल्म जैसे जैसे रिलीज डेट के आसपास आती जा रही है वैसे वैसे इस फिल्म को लेकर स्केल इसका इंक्रीज है। और सिंपल सी बात पता है क्या है, अभी salaar को लेकर ना जो जो कुछ हो रहा है ना भाई, अगर फिल्म में भी ये सब हुआ देन इस फिल्म को बिगेस्ट ब्लॉकबस्टर बनने से कोई रोक नहीं सकता। और वैसे भी मैं आपको बता दूं भाई, हमें अभी salaar पार्ट वन के अंदर जो एक्शन सीक्वेंसेस या जो कहानी इमोशन दिखाए जाएंगे वो salaar पार्ट टू के भाई साहब उसके मुकाबले पार्ट टू के मुकाबले में कुछ भी नहीं, यानी कि पार्ट टू पार्ट वन से आप समझो कि टेन टाइम्स डेंजरस होगा। तो मैं बहुत एक्साइटेड हूं और मुझे पता है आप लोग भी एक्साइटेड हैं। ज्यादा दूर नहीं है भाई साहब, अभी ट्वेंटी सेकेंड ऑफ दिसंबर बिल्कुल आसपास है, एक हफ्ता यानी कि आठ दिन है salaar को लेकर, सो जल्दी से गुजर जाएंगे। अब गाइस कल पंद्रह को इसकी एडवांस बुकिंग ओपन होनी है, तो देखते हैं कि बुकिंग, हाँ बुकिंग से याद आया, निजाम में अभी बुकिंग ओपन नहीं होगी। उसकी रीजन यह है कि निजाम के भाई वहां पर जो मैत्री मूवीज डिस्ट्रीब्यूटर हैं उन्होंने हंड्रेड रुपए की टिकट प्राइस इंक्रीज करने की डिमांड की है गवर्नमेंट से। दिन में सिक्स टू सेवन शोज होंगे हंड्रेड रुपए की, भाई साहब उन्होंने डिमांड किया कि टिकट प्राइस हाई करें। अगर ये कंफर्म हो जाता है उसके बाद ही भाई निजाम में एडवांस बुकिंग स्टार्ट होगी, लेकिन अदरवाइज पर पूरे इंडिया में कल पंद्रह को बुकिंग स्टार्ट हो जाएगी। सो आप मुझे बताएं कल ओपन होते साथ बुकिंग करेंगे या नहीं करेंगे। अभी तक के लिए इतना ही। होप आपको वीडियो पसंद आई, पसंद वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और अगली आने वाली thanks for watching.